कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि after 10 जो है कौन सा stream को हम decide करें कौन से subject को हम decide करें जिससे कि हमारा जो आने वाला future है वो एक secure बन सके और जिसमें हमारा एक अच्छा carrier बन सके तो आज हम इस वीडियो में detail में जानने वाले हैं तो without time based किये चलिए शुरू करते हैं 10th complete करने के बाद हमारे पास सबसे पहला option खोल जाता है एक होता है science, एक होता है commerce, एक होता है art अब आपके पास यहाँ पर तीन option है लेकिन जादतर student का क्या होता है कि बहाँ पर वो find out करते हैं percentage wise लेक अगर 80% आये या उससे भी अच्छे number अगर आपके आये तो बहाँ पर जा है तो बहाँ पर student सोचते है कि मैं तो आरटी लूँगा मैं तो लाइक जादा कुछ कर नहीं सकता तो यहाँ पर जो आप subject मतलब एक after 10th जो decide कर रहे हैं तो यहाँ पर according to percentage आप ना देखें क्योंकि percentage के according आप देखेंगे तो उससे एक मतलब अच्छा carrier आप नहीं बना पाए है कि आपने देखा हो हमारे आसपास कोई भी इंसान जो सक्स काम्याव होता है, हम ज्यादा तर सोचते हैं like after 10 तरह लाइक उसने बीटए किया है तो मैं भी बीटए कर लूँ या उसने लाइक फार्मेसी किया तो मैं भी वही कर लूँ तो आपने वो चीज़नी करनी है जो आपका नेचुरली लाइक आपके मन से जो आप लाइक आप जिस चीछ को लेकर पैसे नेट हैं आपने वह इंट्रेस्ट अपना करने में बड़ी आसानी होगी आपको होता क्या है कि जब आप एक गोल डिसाइड कर लेते हैं तो आपको पता होता है कि मैंने जो है यह लाइक अचीफ करना है यह मेरा जो मेरा गोल है मैं इस गोल तक पहुंचना है हमारे इंडिया के अंदर एक चीज और बहुत जादा जी जादी है कोई भी आपका carrier decided कर देता साइंस ले लिए आप को मर्स ले लिए आप आरच ले लीए आपके विजन और आपके घॉल के साब से decide जो आप stream करेंगे वही काम आएगी वहाँ पर आपके friend काम नहीं आएगे तो अपने आप हमिसाद ध्यान रखें जो भी stream आप decide करें वो ना कि आपके friend के साफ से ना किसी like अपने relative के साफ से आप अपने interest के साफ से देखें चीज को अपने goal के साफ से देखें कहने का sense है कि आ आइस से भी आपके पास बहुत option है तो आप एक दन भीड़ का हिस्था ना बने लाइक अगर कोई engineering कर रहा है तो आप भी engineering करेंगे या like कोई medical line में जा रहा है तो आप भी वहीं जाएंगे या कोई like किसी exam की अगर तैयारी करेंगे कुछ like जो आपको naturally जो आपके मन से निकल बहुत जाबा courses हैं कि जो like commonly रहते हैं कुछ specific course है जो science के according like आप या आरट के हिसाब से या commerce के हिसाब से जो आप कर सकते हैं इससे हट के भी मतलब आपने कोई सबी subject लिया है तो आप बहुत सारी चीज़े आपके पास होती है बहुत सारे option आपके पास होते हैं जो कि आप कर स नीज रिपोर्टर होते हैं तो इसमें भी कोई भी student जा सकता है मतलब ऐसे सहकोड़ों आपके पास मतलब opportunities होती हैं किसी भी field से आप जा सकते हैं चाहे आपने science लिये चाहे आपने commerce लिये चाहे आपने आरट लिये लेकिन एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखे you have to find out your interest and goal उ thank you so much for watching this video और बहुत सारी वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिल जाएंगी you can check out our channel thank you so much for watching this video and I love you all